आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं जो है अपना lecture नंबर थ्री जो है वो अपलोड करने की तैयारी में हूँ, मतलब रिकॉर्डिंग कर रही हूँ मैं। हम लोगों ने पिछले चैप्टर गैस अपना Gaseous Exchange chapter start किया था, जिसमें हमने पीछे कुछ टर्म्स पढ़ी थी। उसके बाद हमने Gaseous Exchange इन प्लांट पढ़ा था और कल हमने Gaseous Exchange in human being पढ़ा था, जिसमें हमने ये पढ़ा था कि हम ह्यूमन बींग्स के पास एक ऑर्गेनाइज्ड और स्पेशलाइज्ड ऑर्गन सिस्टम मौजूद होता है, जिसको हम रेस्पिरेटरी सिस्टम कहते हैं। फिर उसके बाद हमने उस रेस्पिरेटरी सिस्टम में मौजूद डिफरेंट पार्ट्स का पढ़ा था, जिसमें दो मेजर जो है पोर्शंस थे। सबसे पहला आपका एयर पैसेज था, उसके बाद आपका लंग्स था। एयर पैसेज स्टडी किया, जिसमें हमने उसके different stations like different parts थे जहाँ से एयर गुजरती हुई लंग्स तक पहुँचती है। और उसके बाद हमने ये पढ़ा था कि लंग्स में किस तरह Gaseous Exchange होता है। एल्वियोलाई तक से नोज से स्टार्ट होती है आपकी एयर की एंट्रेंस और एल्वियोलाई तक पहुँचती है, और एल्वियोलाई में पहुँचने के बाद आपका Gaseous Exchange होता है। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे कि हम ब्रीदिंग का प्रोसेस कैसे करते हैं, Mechanism of breathing के आखिर जब हम ब्रीदिंग कर रहे होते हैं तो उस दौरान हमारी बॉडी में कितने चेंजेस आते हैं, क्या-क्या ऐसे कौन से इवेंट्स होते हैं जिसकी वजह से हमारी ब्रीदिंग कंप्लीट होती है। ठीक है, तो पहले तो हम ना ब्रीदिंग की डेफिनेशन देख लेते हैं। आपने वैसे ब्रीदिंग की डेफिनेशन देखी थी, it is a mechanical process in which we take the oxygen from environment and release the carbon dioxide. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, the physical movement related to the Gaseous Exchange is called breathing. ऐसे फिजिकल मूवमेंट जिसमें हम Gaseous Exchange कराते हैं, मतलब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आपस में एक्सचेंज कराते हैं, इस प्रोसेस को हम नेम दे देते हैं ब्रीदिंग का। अब ब्रीदिंग बेसिकली दो फेजेस पर कंसिस्ट होती है। Number one is your inhalation and number two is exhalation. पहला वो प्रोसेस जिसके अंदर आप हवा को अंदर लेके जाते हैं, इसको हम inhalation कहते हैं, और न-, दूसरे को जिसको हम Exhalation कहते हैं, उसमें क्या करते हैं, हम हवा को बाहर निकाल देते हैं। मतलब एक बार में हम हवा को अंदर लेके जा रहे हैं, Gaseous Exchange करवाने के बाद हवा को बाहर निकाल रहे हैं। ठीक है, अब मैंने यहाँ पे ना डिफरेंस की फॉर्म में लिखा है, क्योंकि मोस्टली ये क्वेश्चन ना डिफरेंस की फॉर्म में आता है, तो आप लोगों को, अ, पढ़ भी लेंगे कि inhalation क्या है और Exhalation क्या है, फिर इनमें मेजर डिफरेंस भी पता चल जाएगा कि आखिर क्या डिफरेंसेस इन दोनों के दरमियान, इन दोनों फेजेस के दरमियान क्या डिफरेंसेस हैं। पहला तो inhalation में क्या है, air drawn into the lungs, हवा जो है ना वो लंग्स के अंदर जाएगी। ठीक है, जब हवा लंग्स के अंदर जाएँगी तो हमने पढ़ा था कि रिब्स के मसल होते हैं जिसको हम इंटरकोस्टल मसल्स कहते हैं, ये मसल्स कंट्रैक्ट करेंगे और जो है रिब का रिब जो है ना वो रेज्ड हो जाएंगे। आप एक दफ़ा जब सांस अंदर लेके देखें तो आपको फील होगा कि आपके ये जो है ये यहाँ पर कंट्रैक्शन आपको फील होगी और क्या होगा आपका जो है ना रिब्स जो है वो थोड़ी सी रेज्ड हो जाएंगे। अब क्या होगा, इसकी वजह से हम, मैंने आपको बताया था हमारे लंग्स के नीचे यहाँ पर एक मस्कुलर जो है वो ऑर्गन, एक मस्कुलर ऑर्गन प्लेट टाइप से मौजूद होती है जिसको हम डायाफ्राम कहते हैं, जो हमारी ब्रीदिंग में हमें हेल्प करती है, ये भी कंट्रैक्ट करती है और इसकी कुछ शेप डोम लाइक इस तरह की होती है, लेकिन ये थोड़ी सी लेस डूम हो जाती है जब हम inhalation करते हैं, ठीक है। जब हम inhalation करते हैं तो वो लेस डूम हो जाती है, ठीक है। दूसरा आपका क्या आता है कि area of chest cavity increase होता है। जैसे ही रिब्स ऊपर को रेज्ड होती हैं, आपकी थोरैक्सिक कैविटी का जो है वो एरिया इंक्रीज़ हो जाता है। अब एरिया इंक्रीज़ का एक एरिया इंक्रीज़ होने की वजह से क्या होता है, लंग्स के ऊपर से प्रेशर थोड़ा कम हो जाता है, लंग्स के ऊपर प्रेशर रिड्यूस हो जाता है और लंग्स जो है वो एक्सपैंड कर जाते हैं। एक्सपेंशन की वजह से क्या होता है, अंदर हमारा जो एयर का प्रेशर होता है वो कम हो जाता है और एयर बाहर से अंदर की तरफ मूव करना शुरू करती है, ताकि इसको के बैलेंस रखा जाए प्रेशर को दोनों साइड पर, मतलब लंग्स के अंदर भी और हमारी सराउंडिंग में। क्या हुआ, आपने क्या किया, आपके इंटरकोस्टल मसल्स जब आपने सांस अंदर लेके जानी थी वो कंट्रैक्ट हुए, आपका रिब केज जो है वो रेज्ड हो गया, जिसकी वजह से आपकी चेस्ट कैविटी का जो है वो एरिया इंक्रीज़ हुआ, डायाफ्राम कंट्रैक्ट हुआ और उसके बाद वो लेस डूम हो गया, उसकी शेप में थोड़ी सी चेंजिंग आई। फिर क्या हुआ, अब इस सारे प्रोसेस की वजह से लंग्स एक्सपैंड हुए, लंग्स की एक्सपेंशन की वजह से लंग्स की एक्सपेंशन की वजह से प्रेशर ऑफ एयर जो कि लंग्स में था वो रिड्यूस हुआ, तो बाहर की जो एयर है वो अंदर की तरफ मूव करेगी, किस लिए, ताकि प्रेशर को बैलेंस रखा जाए लंग्स में भी और बाहर की सराउंडिंग में भी, ठीक है। अब हमारा पहला फेज़ कंप्लीट हो गया, हम एयर को अंदर ले गए हैं, अब हमने उसी हवा को बाहर निकालना है। इस प्रोसेस को हम नेम दे देंगे Exhalation का। The air expelled out of the lungs, this process is known as the exhalation. अब इसमें टोटली उलट काम होगा, जहां पर पहले रिब मसल्स कंट्रैक्ट कर रहे थे, इस प्रोसेस में रिब मसल्स जो हैं वो रिलैक्स करेंगे और रिब केज अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर वापस आ जाएगा। अब रिब अपनी पोजीशन पर वापस आएगा तो क्या होगा, हमारा एरिया ऑफ चेस्ट कैविटी जो है वो डिक्रीज़ हो जाएगा, लंग्स के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, डायाफ्राम वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर चला जाएगा और इन सब चेंजेस की वजह से क्या होगा, एयर हमारी बाहर की तरफ मूव कर जाएगी, ठीक है। क्या हुआ, आप एयर को अंदर लेकर जा रहे हैं, रिब मसल्स जो हैं वो पहले कंट्रैक्ट कर रहे थे, अब वो हवा को बाहर निकालने के लिए रिलैक्स कर रहे हैं, जिसकी वजह से रिब केज अपनी वापस पोजीशन पर आ जाएगा, लंग्स के ऊपर आपका प्रेशर इंक्रीज़ हो जाएगा, डायाफ्राम आपका अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर चला जाएगा और जो है प्रेशर इसके लंग के ऊपर प्रेशर इंक्रीज़ होने की वजह से एयर जो है वो बाहर की तरफ मूव हो जाएगी। यहाँ तक आपका inhalation और Exhalation का जो है वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। मतलब ये टोटल प्रोसेस है आपका ब्रीदिंग का।
आप पहले inhalation करेंगे और फिर Exhalation करेंगे। यहाँ ये इतना सही है कि आप ये सारे चेंजेस, मोस्टली ये क्वेश्चन डिफरेंस में आता है पेपर में। अब हम पढ़ लेते हैं कि ब्रीदिंग का रेट किस तरह जो है वो कंट्रोल होता है। आपको पता है हमारा ब्रेन ही हमारा जो है ना हेड होता है, ठीक है, हमारा हेड होता है कोऑर्डिनेशन में। यही सब काम हमारे अंदर जितने काम हो रहे होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, वो सब काम जो है ना वो ये हमारा ब्रेन करा रहा होता है। अब ब्रेन का ब्रेन इसी ब्रीदिंग के कंट्रोल में भी जो है ना, रेट को कंट्रोल करने में भी ब्रेन का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। आप नॉर्मल पोजीशन में जब होते हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं, रेस्ट में हैं बिल्कुल, तो आप जो है ना 16 टू 20 टाइम्स आपका ब्रीथिंग रेट पर मिनट होगा। मतलब एक मिनट में आप 16 से 20 के दरमियान सांसें लेंगे, मतलब एक बार अंदर लेके जाएंगे, दूसरी बार ये एक साइकिल कंप्लीट होगा, अंदर लेके जाना बाहर लेके जाना, ये एक सांस काउंट होगी, ठीक है। अब क्या होता है, कभी जब कभी ऐसा हो कि आप मतलब अब क्या है, हमारे ब्रेन में एक पार्ट है जिसको हम नेम दे देते हैं रेस्पिरेटरी सेंटर का। अब रेस्पिरेटरी सेंटर हमारी ब्रीदिंग के रेट को जो है वो कंट्रोल करता है। ये पोर्शन जो है ना, अब इसको स्टिमुलेशन के लिए, इसकी एक्टिव, इसको एक्टिव करने के लिए आपको कुछ चेंजेस चाहिए होंगी। तो इसको जब एक्टिव होना होता है ना, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड अमाउंट से बहुत सेंसिटिव होता है। हमारी कार्बन डाइऑक्साइड अमाउंट हमारे ब्लड में जो है वो ये डिटरमिन करती है कि हमारा ब्रीदिंग रेट कितना होगा। मतलब amount of carbon dioxide stimulate करती है हमारे रेस्पिरेटरी सेंटर को, ठीक है। अब रेस्पिरेटरी सेंटर, अब कभी ऐसा हो कि आप कोई हार्ड वर्क कर रहे हैं, आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप जिमिंग कर रहे हैं, उस दौरान क्या होगा, आप हार्ड वर्क करें, आपके मसल्स जो हैं वो ज़्यादा ज़्यादा रेस्पिरेशन कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आपको एनर्जी चाहिए और एनर्जी आपको रेस्पिरेशन के प्रोसेस से ही मिलेगी। तो क्या होगा, अब आप रेस्पिरेशन ज़्यादा करें तो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट भी जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगी ब्लड में। अब ये increase in amount of carbon dioxide जो है हम हमारे रेस्पिरेटरी सेंटर को एक्टिवेट कर देगी और रेस्पिरेटरी सेंटर हमारे इंटरकोस्टल मसल्स को और हमारे डायाफ्राम को मैसेजेस सेंड करेगा कि अब आप rate of breathing बढ़ा दो, ठीक है। अब हमारा जब आपने देखा inhalation और Exhalation, ब्रीदिंग का प्रोसेस ही स्टार्ट इंटरकोस्टल मसल से होता है। सबसे पहले इंटरकोस्टल मसल कंट्रैक्ट करता है, तभी हम इनहेल करने की पोजीशन में आते हैं। तो क्या होगा, रेस्पिरेटरी सिस्टम हमारा जो ब्रेन में मौजूद है वो हमारे रिब मसल्स को और हमारे डायाफ्राम को जो है वो मैसेजेस सेंड करेंगे कि अब आप अपनी एक्टिविटी को बढ़ा दें ताकि ब्रीदिंग का प्रोसेस फास्ट हो सके, ठीक है, क्योंकि आपको रेस्पिरेशन के लिए जो है वो ऑक्सीजन ज़्यादा चाहिए, ठीक है।
अब क्या होता है, अब जब आप रेस्ट पोजीशन से वर्किंग पोजीशन में आ जाते हैं तो आपका rate of breathing जो है वो 30 टू 40 टाइम्स पर मिनट हो जाता है, मतलब इतना ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, इतनी ज़्यादा एक्टिविटी हम कर रहे होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब क्या होता है, जब आप हवा को अंदर लेके जाते हैं तो उसकी कंपोजिशन, अब air is a mixture of gases, ठीक है, ये हम सबको पता है, air is a mixture of gases. अब उसमें एक सर्टेन अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, दूसरी गैसेस हैं, उसके अलावा और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं एयर में। तो क्या है, अब क्या है, जब आप एयर को अंदर लेके जा रहे हो तो उसकी कंपोजिशन और टाइप की होगी, लेकिन जब आप उसको एक्सपायर कर रहे हो, उसको बाहर की तरफ निकाल रहे हो, तो क्या है, आपकी कंपोजिशन टोटली डिफरेंट हो जाएगी, ठीक है। अब हम यहाँ पर कंपैरिजन पढ़ेंगे कि जब हम एयर को अंदर लेकर जाते हैं, लंग्स के अंदर एंटर कराते हैं, तो उस वक्त उसकी क्या कंपोजिशन होती है, और जब हम उसको सराउंडिंग में बाहर की तरफ निकालते हैं तब उसकी क्या जो है, उसकी क्या कंपोजिशन होती है। सबसे पहले आपका आ जाता है अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। आपको पता है कि आपके जो इन्वायरमेंट में एयर मौजूद है, यह हम केमिस्ट्री में पढ़ते आ रहे हैं कि 21% ही हमारे पास ऑक्सीजन मौजूद होती है। अब जब आप इनहेल कर लेते हो एयर को और उसके बाद उसमें से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को गेट कर लेते हो, तो कुछ अमाउंट, अब एक आपके पास मिसाल के तौर पर चार सेब हैं, ठीक है, एक बंदे ने दो निकाल लिए तो पीछे कुछ तो कमी आएगी ना। तो सेम यही हिसाब है कि जब आप ऑक्सीजन को अंदर लेके जाते हो, मतलब एयर को अंदर लेके जाते हो और आपने उसमें से मेन कंपोनेंट जो निकालना है वो आपका ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन की कंसनट्रेशन में कुछ परसेंटेज वाइज कमी आएगी। आप जब एयर को अंदर लेके जाते हो तो आपके पास 21% ऑक्सीजन मौजूद होती है, लेकिन जब आप उसी हवा को बाहर निकालते हो तो 16% होती है, मतलब आप इसमें से 5% निकाल लेते हो, उस टोटल में से 5% जो है वो निकाल लेते हो, ठीक है। अच्छा, अब क्या हुआ, अब आ गया आपका अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। आपने कार्बन डाइऑक्साइड एयर को देनी है, ठीक है। अब एयर में, एयर में थोड़ी अमाउंट है कार्बन डाइऑक्साइड की, जब आप उसमें और ऐड कर दोगे तो उसकी अमाउंट बढ़ जाएगी। तो यही हिसाब यहाँ पर है, आपकी सराउंडिंग में जो एयर मौजूद होती है जिसको आप अंदर लेके जाते हो, उस वक्त आपके पास 0.04% होता है, मतलब टोटल एयर का जितना मिक्सचर का 0.44% जो है आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद होती है। लेकिन जब आप उसको एक्सहेल आउट करते हो तो आपके पास 4% जो है वो उसकी परसेंटेज वाइज अमाउंट हो जाती है, मतलब इतनी ज़्यादा इंक्रीज होती है, कहाँ 0.04 और फिर कहाँ 4%। अब आ जाते हैं अमाउंट ऑफ नाइट्रोजन। नाइट्रोजन तो वैसे हम ह्यूमन बींग्स को नीड होती है, लेकिन हमारे पास ये एबिलिटी नहीं है कि हम इसको फिक्स कर सकें। जिस तरह हम ऑक्सीजन को फिक्स कर रहे हैं अपनी इन्वायरमेंट में से ले सकते हैं, हम इस एबल, इसके एबल नहीं है कि हम जो है अपनी नाइट्रोजन को भी ले सकें। तो नाइट्रोजन में एज सच कोई चेंज नहीं आएगा, 79% ही थी, और जब आप एक्सहेल आउट करोगे एयर को तब भी 79% ही होगी।
अब आ जाता है amount of water vapour water vapours. आपको पता है कि आपकी अब वेरिएबिलिटी होती है, कभी ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, कभी कम होती है। जैसा सर्दियों में ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी और गर्मियों में ह्यूमिडिटी एयर में कम होती है, तो क्या होता है, अब मैंने आपको बताया था कि आपके पास जो है आपके नेज़ल कैविटी में म्यूकस होता है, ठीक है। म्यूकस का यही काम होता है कि वो एयर को क्या करता है, मॉइस्टन करता है। अब क्या होगा, अब ये होगा कि जहाँ अगर अमाउंट मिसाल के तौर पे कम थी ना हमारी सराउंडिंग में वाटर वेपर्स की, तो क्या होगा, जब हम उस हवा को अंदर ले जाके दोबारा बाहर निकालेंगे ना तो उसमें सैचुरेशन आ जाएगी, मतलब ज़्यादा वो मॉइस्ट होगी, ठीक है, वो ज़्यादा मॉइस्ट एयर होगी। उसके बाद आपका आ जाता है अमाउंट ऑफ डस्ट पार्टिकल्स। फिर मैंने आपको बताया था कि हेयर जो कि हमारी नेज़ल कैविटी में मौजूद होते हैं उनका काम क्या होता है, म्यूकस और हेयर दोनों का, कि वो डस्ट पार्टिकल को फ़िल्टर करते हैं, ठीक है, ताकि वो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में जाकर जो है वो डिस्टर्बेंस काज ना करें। अब क्या हुआ, डस्ट पार्टिकल्स थे, आप हवा को अंदर लेके गए, फिल्ट्रेशन हुई एयर की, उसके बाद आपने Gaseous Exchange किया, अब आप हवा को बाहर निकाल रहे हैं, तो क्या होगा, इस फिल्ट्रेशन के बाद हमारे पास जब हम जो हवा बाहर निकालेंगे वो बिल्कुल प्योर, मतलब प्योर एयर होगी, वो होगी, उसमें बिल्कुल कोई डस्ट पार्टिकल नहीं होगा, ना नील होगी बिल्कुल, उसमें डस्ट पार्टिकल की अमाउंट होगी ही नहीं। अब आ जाता है हमारा टेम्परेचर। अब मैंने आपको पिछले प्रीवियस लेक्चर में ये बात भी समझाई थी कि हमारा एक स्पेसिफाइड बॉडी टेम्परेचर है और सराउंडिंग का थोड़ा डिफरेंट है, तो क्या हम तो सराउंडिंग से एयर को ले रहे हैं, तो हमारी बॉडी में जो मतलब नेज़ल कैविटी में हमारे पास म्यूकस मौजूद है, उसका फिर एक ये काम है कि वो हमारी एयर को हमारी बॉडी के टेम्परेचर के मुताबिक एडजस्ट करता है, ठीक है। तो यही काम होगा कि पहले अगर टेम्परेचर कुछ भी हो, वेरिएबल है, कोई भी टेम्परेचर है, लेकिन जब भी आप हवा को जो है वो सांस को बाहर की तरफ निकालेंगे तो आपकी उस, उस सांस का जो टेम्परेचर होगा ना वो इक्वल्स टू आवर बॉडी होगा, हमारी बॉडी के बिल्कुल इक्वल होगा। यहाँ पर आपका लेक्चर सम अप हो रहा है, ठीक है। आपने ब्रीदिंग, ब्रीदिंग पढ़ी, ब्रीदिंग क्या है, ब्रीदिंग के दो फेजेस हैं, inhalation Exhalation. वो टोटली आपने फिनोमिना पूरा मैकेनिज्म पढ़ा कि कैसे आपका जो है पहले आप हवा को इनहेल करते हो, उसके बाद Gaseous Exchange के बाद उसको एक्सहेल कर देते हो। फिर आपने ये पढ़ा कि आपका ब्रीदिंग प्रोसेस कौन, कौन कंट्रोल करता है और किस तरह कंट्रोल करता है, वो सारा आपने पढ़ा। उसके बाद आपने ये स्टडी किया कि जब आप सांस को अंदर लेके जाते हैं उस वक्त उसकी क्या कॉम्पोजिशन होती है, और जब आप उसी सांस को बाहर निकाल लेते हैं Gaseous Exchange के बाद तो उसकी क्या कॉम्पोजिशन होती है। यहाँ पर आपका लेक्चर बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। आपको अगर मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आती हो तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट चैनल, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसे लगा। अल्लाह हाफिज़।